दोस्तो आज हम बनाएंगे मोदक वो भी सिर्फ 5-10 मिनट में बिना साचे के बिना गैस जलाए और इन्हें देखने के बाद कोई कह सकता है कि ये बिना साचे के बने हैं तो आखिर हमने साचा यूज नहीं किया तो ये इतनी परफेक्ट शेप किससे दी है तो इसके लिए आप वीडियो पूरी देखें तर ये मोदक बनाना शुरू करते हैं तो इसके लिए हमने लिए हैं ये काजू, बदाम, पिस्ता और इलाइची क्वांटिटी आप अपने हिसाब से ले सकते हैं जितने आपको मोदक बनाने हो तो इन सभी को हम एक मिसी जार में डाल लेते हैं और इनका एक दरदरा सा पाउडर बना लेंगे तो देखें इन सभी का हमने एक दरदरा पाउडर तयार कर लिया और अब हम ले लेते हैं थोड़े से खजूर तो ये खजूर के बीज मैंने निकाल दिये थे इननें भी हम पीस लेते हैं और पीसनें के बाद, इसे भी मिक्स कर देगे तो इसका जो यूज है वो हम दोनों तरह के मोदक में करेंगे, तो पहले तो हम इसके मोदक बना लेते हैं, तो देखिए, इसे मैंने इस तरह गोल किया, और ये मेरे पास में मफिन मोल्ड है, सिलिकोन के, और इस मफिन मोल्ड से मैं इन मोदक को शेप दूँगी, तो आप दे मैं इस मोदग को शेप दे रही हूँ तो अगर आपकी पास में मॉफिन बोल्ड है घर में तो भी आप इजिली मोदग बना सकते हैं तो अब आप इसकी शेप देखिए कितनी परफेक्ट शेप आई है अब आप चाहें तो इस पे हलके हलके से चाकु से कट लगा सकते हैं आपको सारे मोदग बनाने हैं देखिए और अब हम बनाते हैं दूसरे मोदग तो दूसरे मोदग बनाने के लिए मैंने 100 ग्राम गरीब काजु लिये थे इनका मैंने पावडर बना लिया काजु का पाउडर बनाते समय एक चीज़ का ध्यान रखें कि continue mix को ना चलाएं 10 सेकिंड के लिए चलाएं फिर बन कर दें फिर 10 सेकिंड के लिए चलाएं फिर बन कर दें क्योंकि अगर आप continue mix के चला करके काजु को पीसेंगे तो उसका पाउडर नहीं पेस्ट बन जाएगा और अब मैं इसमें डाल रही हूँ मिल्क पाउडर तो ये पांच चमच मैंने इसके अंदर मिल्क पाउडर डाला है mix कर लेते हैं दोनों चीजों को अच्छे से wish अब मैंस मिल्क पाउडर फिर छान लिया था फिर से mix कर लेते हैं ताकि शूगर इसमें इच्छे से तो ये दो चमज मैने इसमे डाल दिया गी? और आप इसे भी अच्छे से मिक्स कर लेते हैं और मिक्स करने के बाद हम इसमें थोड़ा-थोड़ा करके दूप डालेंगे आँ इसे भी हम डो की फोर्म में लाएंगे तो इसका डो बनाते समय अगर आपको लगए कि इसमें दूर थोड़ा जादा डल गया है तो आप इसमें थोड़े से काजू या मिल्क पाउडर और डाल सकते हैं और यह देखिए इस तरह का टाइट डो हमें इसका बनाना है जिस तरह का काजू कतली का होता है बिल्कुल वैसा ही और अब यह देखिए मैंने एक साफ पोल काटे की तरह कुणना है और यह देखिए इस पर कितनी अच्छी शाइनिंग आ गई है तो अब हम इसे इकठा गड़ लेते हैं और इसके मोदक बनाएंगे तो यह पहले से मैंने कुछ मोदक बना लिये थे अब मैं एक मोदक आपको बना करके दिखाती हूं तो यह मैं इस मोदक में फिल कर देती हूं और यह देखिए इसे भी हम इसे शेप देंगे तो यह लीजिए हमारे मोदक तयार है तो दोस्तो मेरी आपसे रिक्वेस्ट है कि इसी तरह की आसान रैसीपी देखने के लिए आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूल साथ ही नई वीडियो के नोटिफिकेशन के लिए बैल आइकन को हीट करें वीडियो पसंद आई तो लाइक और फैमिली फ्रेंड्स में शेयर जरूर कीजिए तो यह दीजिए हमारे दूसरे तरह की मोदक भी तयार है तो देखा दोस्तों कितनी आसान है कि हमने बिना गैस सब्सक्राइब कर लिए कितने बढ़िया मोदक बने हैं हमारे तो मिलते हैं एक नई रेसिपी के साथ तब तक के लिए अच्छा खाये स्वस्त रहें थैंक्यू